दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के खास कार्यक्रम आज की बात में आपका स्वागत है। दोस्तों, जब मैं आपके साथ बात करना शुरू कर रहा हूं तो अभी-अभी खबर मिली है कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रहे jyotiraditya सिंधिया, जो एक समय Congress party के राष्ट्रीय अध्यक्ष, तत्कालीन अध्यक्ष RAHUL GANDHI के गहरे मित्र, सबसे सक्रिय सहयोगी, वो सिंधिया साहब Bharatiya Janata Party में औपचारिक तौर पर आज शामिल हो गए। पहले उन्होंने इस्तीफा दिया था, कल ही कयास लगाए जा रहे थे कि वो शामिल होंगे पार्टी में, बीजेपी के अंदर, लेकिन उन्होंने आज का दिन चुना। हो सकता है उनको तमाम तरह के ज्योतिषी, तमाम तरह के जो भविष्यवक्ता हैं, उन्होंने आज की तारीख तय की हो। तो अब से वो Bharatiya Janata Party के सदस्य हैं। पार्टी उनको क्या भूमिका देगी, उनको मध्य प्रदेश में कोई बहुत बड़ी भूमिका पार्टी देने जा रही है या दिल्ली में राज्यसभा में लाकर वो केंद्रीय मंत्री बनाने जा रही है, ये मुझे लगता है कुछ एक घंटों की बात है या शायद एक आध दिन और लग सकता है, लेकिन बहुत जल्दी इसका फैसला होना है कि मध्य प्रदेश में क्या होगा। लेकिन जो Bharatiya Janata Party और मध्य प्रदेश की सियासत को जानने वाले लोग हैं, उनका मानना है कि शिवराज सिंह चौहान एक ऐसे नेता हैं जिनको Bharatiya Janata Party इग्नोर करना फिलहाल पसंद नहीं करेगी। तो अगर मुख्यमंत्री पद के लिए प्राथमिकता से अगर देखना होगा पार्टी को, तो वो या तो चौहान साहब को देखेगी या तोमर साहब को देखेगी, जो केंद्र में इस वक्त मंत्री हैं और वो एक समय मध्य प्रदेश Bharatiya Janata Party के अध्यक्ष रह चुके हैं। तो jyotiraditya सिंधिया का केंद्र में मंत्री बनना ज्यादा संभावित है, बजाय इसके कि उनको मुख्यमंत्री का पद सौंप दिया जाए, जिसके लिए वो कांग्रेस से बहुत नाराज थे। कांग्रेस से jyotiraditya सिंधिया की सबसे बड़ी जो नाराजगी थी वो ये थी कि वो एक युवा चेहरा है पार्टी के, RAHUL GANDHI के निकटस्थ हैं, SONIA GANDHI भी उनको बहुत मानती हैं, ऐसे में उनको मुख्यमंत्री न बनाकर KAMAL NATH को क्यों बना दिया गया। लेकिन Congress party के बहुत सारे जानकार जो मध्य प्रदेश की राजनीति के हैं वो मानते हैं कि अगर कांग्रेस को मध्य प्रदेश में प्रचंड बहुमत मिला होता, अपने बल पर अगर सरकार चलाने का पूरा का पूरा बहुमत मिल गया होता, तो संभव था कि उस वक्त SONIA GANDHI और RAHUL GANDHI सिंधिया के नाम पर शायद सहमत हो जाते, क्योंकि तब कोई समस्या ना आती। लेकिन जब बहुमत नहीं मिला, जब जुगाड़ करना था, जब बीएसपी, सपा, निर्दलियों सबका जुगाड़ करना था, तो फिर DIGVIJay SINGH और KAMAL NATH को साधना पड़ा कि दोनों नेताओं का आपसी तालमेल बेहतर होना चाहिए, जो मध्य प्रदेश की राजनीति को अच्छी तरह समझते हैं और वो ही सरकार को चला सकते हैं, क्योंकि पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं है अपने बल पर। तो शायद ये एक कारण था। बहरहाल jyotiraditya सिंधिया नाराज हो गए और नाराज होने के बाद वो बहुत दिन तक, काफी दिन तक मैं समझता हूं, वो पार्टी की लाइन के विपरीत बोलते रहे, फिर भी पार्टी ने कोई एक्शन उन पर नहीं लिया। तो मैं तो ये कहूंगा कि Congress party के अंदर दरियादिली ही उनके लिए थी कि उन्होंने 370 से लेकर और तमाम इश्यूज पर जो Congress party की जो ऑफिशियल पोजीशन थी उसके खिलाफ लगातार बोलते रहे। Bharatiya Janata Party आरएसएस का जो स्टैंड पॉइंट था अनेक मुद्दों पर, उसकी वो वकालत करते रहे बिना बीजेपी का नाम लिए हुए। तो कुल मिलाकर Congress party से jyotiraditya सिंधिया की नाराजगी या Congress party द्वारा उनकी उपेक्षा का जो मीडिया में पिछले 2-3 दिनों से लगातार ये चल रहा है प्रचार प्रोपेगेंडा, मैं समझता हूं कि वो बहुत ही सतही है, उसका बहुत कोई बड़ा आधार नहीं है। jyotiraditya सिंधिया को पार्टी में खुश रखने में कांग्रेस की नाकामी की चर्चा पिछले 2 दिनों के दौरान इतनी ज्यादा हुई है कि कांग्रेस विधायकों को चार्टर प्लेन में बिठाकर बंगलुरु पहुंचाने और उन्हें येदियुरप्पा शासन की विशेषज्ञ पहरेदारी में रखने की बात बिल्कुल मीडिया ने नजरअंदाज की। हॉर्स ट्रेडिंग की बात पर उतनी चर्चा नहीं जितनी राहुल सोनिया की नेतृत्व की अक्षमता की चर्चा होती रही है। अगर कोई सत्ताधारी दल का शीर्ष नेता, नेतृत्व या समूह इस कदर निरंकुश, स्वेच्छाचारी और षड्यंत्रकारी निकल आए कि अपेक्षाकृत शराफत से सियासत करने वाले सारे विपक्षी बौने या कमजोर साबित होने लगे, तो क्या इसे सिर्फ विपक्ष की कमी कहेंगे कि हाय ये विपक्ष कैसा है जो सत्ता पक्ष के मौजूदा नेतृत्व से भी ज्यादा निरंकुश, असंवैधानिक और क्रूर षड्यंत्रकारी आचरण क्यों नहीं कर पा रहा है? पिछले 2 दिनों से अंग्रेजी हिंदी का सारा मीडिया कुछ इसी अंदाज में मध्य प्रदेश के घटनाक्रमों की चर्चा कर रहा है। एक तरह से कर्नाटक के नाटक की मध्य प्रदेश में भी पुनरावृत्ति इस वक्त होती नजर आ रही है। सोचिए, कांग्रेस के सिंधिया समर्थक अगर 17 या 20 विधायक इस्तीफा देकर भाजपा की सरकार बनवाने में सहायता देते हैं तो नई सरकार के बाद खाली हुए इन 17 या 20 सीटों के लिए उपचुनाव होने लाजमी होंगे। क्या यह किसी लोकतांत्रिक संरचना में एक राजनीतिक अनर्थ नहीं होगा? क्या यह सब धन और छल के उपयोग दुरुपयोग के बगैर हो रहा होगा? दोस्तों, मध्य प्रदेश विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या 230।
इसमें दो सीटें अभी रिक्त हैं, यानी कुल 228 सीट हुई। किसी भी सरकार के बहुमत के लिए निर्धारित संख्या 115 हुई। सदन में अब तक कांग्रेस की संख्या 114 और भाजपा की 107 रही है। निर्दलीय और अन्य सदस्यों की जो संख्या है वो सात है। इनमें अधिकांश कांग्रेस के साथ रहे हैं अब तक। इस तरह सदन में अगर देखा जाए कि सरकार को पूर्ण बहुमत इसी कारण से मिलता रहा है, लेकिन सिंधिया के भाजपा में जाने और उनके समर्थक सत्रह विधायकों के इस्तीफे के बाद, और जिसका मंजूर होना अब बिल्कुल दीवार पर लिखी हुई इमारत की तरह है, ये संख्या 211 प्रभावी संख्या हो जाएगी। यानी बहुमत का जो अंक है सदन में वो 106 पहुंच जाएगा। भाजपा के पास पहले से 107 मेंबरान हैं, इसलिए वो बहुमत के पास होगी। कांग्रेस के विधायकों की संख्या तब 97 रह जाएगी। ऐसी स्थिति में राज्यपाल उसे नई सरकार के गठन के लिए आराम से बुला सकते हैं बीजेपी को। मध्य प्रदेश विधानसभा का सत्र 17 मार्च से होना तय है, लेकिन राज्यपाल को छुट्टी से बुलाकर भोपाल रहने को कह दिया गया है। वो होली की छुट्टियों के दौरान अपने प्रदेश चले गए थे, जो अपने मूल प्रदेश। हो सकता है वो सदन का सत्र सत्रह से पहले भी बुला दें और कमल कमलनाथ सरकार को विश्वास मत लेने के लिए कहा जाए या उनके खिलाफ अविश्वास मत आ जाए, कौन जानता है। इस बीच दोनों राजनीतिक दलों ने अपने अपने विधायकों को सुरक्षित स्थानों के लिए रवाना किया है। मानो वो कोई सामान हो, उन पर कोई चोर डाका डालने आ रहा हो और उन्हें सुरक्षित जगह छुपाने की कोशिश हो रही हो। भाजपाई विधायक गुड़गांव आ गए हैं तो कांग्रेसी विधायकों को अब पार्टी ने जयपुर रवाना किया है। और सिंधिया खेमे के 17 से 20 कांग्रेसी विधायक भाजपा की येदियुरप्पा सरकार की कड़ी निगरानी में बेंगलुरु में रखे गए हैं। इनमें छह कमलनाथ कमलनाथ सरकार के मंत्री भी हैं। एक समय आईटी इंडस्ट्री के लिए मशहूर बेंगलुरु इन दिनों सियासी हॉर्स ट्रेडिंग का सबसे लोकप्रिय और बहुचित बहुचर्चित अड्डा सा बन गया है। क्या ठिकाना निकट भविष्य में वहां बड़े बड़े कारोबारी किसी होटल रिजॉर्ट की तरह सियासी हॉर्स ट्रेडिंग अड्डे खोलना शुरू कर दें। तब तक देखते रहिए मध्य प्रदेश का सियासी ड्रामा। पटाक्षेप जल्दी ही होना है, ज्यादा वक्त अब नहीं लगने वाला है। इसके बाद भाजपा की सारी ताकत दूसरे विपक्ष शासित प्रदेशों में नए प्रोजेक्ट या ऑपरेशन कमल में लगेगी, जैसा कहा जा रहा है। अभी मैंने देखा कि पार्टी के एक राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, बंगाल के प्रभारी हैं, बहुत चर्चित हैं, उनके पुत्र भी कम चर्चित नहीं हैं, कैलाश विजयवर्गीय साहब। उन्होंने तो औपचारिक तौर पे भी ये कह दिया कि ये सिलसिला मध्य प्रदेश तक थमने वाला नहीं है, और भी कई प्रदेशों में चलने वाला है। उधर गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने आज कहा कि राज्यसभा के चुनाव से पहले उनके प्रदेश में भी, यानी गुजरात के अंदर भी, कांग्रेस के अंदर बड़ा विभाजन होने वाला है। राज्यसभा के लिए दोस्तों 26 मार्च को चुनाव है, यानी 26 मार्च से पहले कई प्रदेशों में काफी बड़े खेल की तैयारी है। मध्य प्रदेश के सियासी ड्रामे का रिश्ता आसपास के कुछ और राज्यों में भी हो सकता है। जिस राजस्थान में कांग्रेस के विधायकों को टिकाया गया है, लोग कहते हैं कि वहां भी नजर पड़ी हुई है Bharatiya Janata Party के स्ट्रेटजिस्ट की। देखते रहिए ये कैसा न्यू इंडिया है, किस संविधान के तहत हमारी सरकारें बन और बिगड़ रही हैं, ये भी दिलचस्प है, खासकर 2020 में जब हम इस वर्ष को देख रहे हैं कि कैसे उलट-पुलट चीज़ें हो रही हैं। लेकिन दोस्तों, आइए हम बात करते हैं कांग्रेस की समस्या पर, क्योंकि अब तक हमने जो हालात हैं उनका जिक्र केवल किया। आखिर कांग्रेस में ऐसा क्यों हो रहा है? बहुत सारे लोग सारी समस्या के लिए कांग्रेस के नेताओं को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। क्या असलियत है, क्या हकीकत है, असल कहानी क्या है? दोस्तों, मुझे लगता है कि वो एक नए किस्म के हालात में बिल्कुल पुराने ढंग से ही सोच रही है Congress party. वो पुराने ढंग से ही काम कर रही है, उसके पास न नए विचार हैं और न नई कार्यशैली है। जितने उसके टॉप लीडर्स हैं वो या तो अपर कास्ट की जो बैकग्राउंड से आए नेता हैं, या तो वो हैं, राजा महाराजा हैं, शहरी एलीट हैं, इन पर पूरी निर्भरता है। ग्रासरूट जमीनी स्तर के नेता, चाहे वो जिस जाति के हों, जिस बिरादरी के हों, जिस समाज के हों, जिस वर्ग के हों, उनका Congress party में ऐसा लगता है कि या तो अकाल पड़ चुका है या डिसीजन मेकिंग प्रोसेस से उनको दरकिनार किया जा चुका है। जनाधार की तरफ उन्मुख होने के बजाय सिर्फ कुछ जुमलों में ट्विटर, फेसबुक, बयानों और टीवी डिबेट्स तक सीमित रह गई है। जो कुछ अच्छा बोल सकता है, जो कुछ बेहतर ट्वीट कर सकता है, जिसकी अंग्रेजी बहुत शानदार है, उसको बड़ा नेता माना जा रहा है। पिछले दिनों देखा गया कि लोगों ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष जो सोनिया जी हैं, उनके बाद नए अध्यक्ष के चयन के लिए जो चेहरे सामने आए वो तो हैरतअंगेज है। RAHUL GANDHI के अलावा जिन लोगों के नामों की चर्चा हुई वो ऐसे नेता हैं जिनको I mean आम बोलचाल की भाषा में गमले का पौधा कहा जाता है, यानी जिनकी जड़ें जमीन में नहीं होकर गमले की तरह, यानी एक खास जगह पर हैं जो बहुत सीमित जगह है। तो Congress party, मैं समझता हूं कि एक जमाने में जो आजादी की लड़ाई के दौरान और उसके बाद भी जनाधार वाले नेताओं की पार्टी थी। इस पार्टी में ऐसे बड़े-बड़े नेता थे जिनकी नीतियों से, जिनकी समझदारी से, जिनके दर्शन से, जिनकी विचारधारा से आप असहमत हो सकते हैं, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि उनके पास जनता या जनता का समर्थन नहीं है या नहीं था। लेकिन आज की हालत यह है कि लोग जनता के बीच जाना नहीं चाहते। जब कोई घटना घट चुकी होती है तब कांग्रेस के नेताओं को, खासकर दिल्ली में जो बैठे बड़े नेता हैं, उनको देखा जाता है कि वो कुछ करते नजर आ रहे हैं। इसके बाद फिर गायब, सब कुछ गायब। तो Bharatiya Janata Party अपनी तमाम सांप्रदायिक सोच, अपनी तमाम विभेदकारी नीतियों के बावजूद, उसके पास ग्रास रूट पर जिस तरह का काम है, आरएसएस के पास, विश्व हिंदू परिषद के पास, बजरंग दल के पास और न जाने कितने संगठनों के पास। माना यह जाता है कि Bharatiya Janata Party का जो मूल मातृ संगठन है आरएसएस, उसके पास 60-70 संगठनों की एक पूरी की पूरी सूची है और ये संगठन हर जगह काम कर रहे हैं। पहले भी ये काम करते थे, लेकिन उनके पास तब इतनी ताकतवर सत्ता नहीं थी। यहां तक कि एनडीए वन के दौरान भी इतनी ताकतवर सत्ता नहीं थी। आज वो कारपोरेट से लेकर और सत्ता के शीर्ष पर ही केवल नहीं है, सबके बीच में सबसे बड़ी ताकत उभर चुके हैं। NARENDRA MODI जी और AMIT SHAH जी, इन दोनों के बारे में अलग-अलग ओपिनियन आपकी हो सकती है, लेकिन इनकी मेहनत, इनके तौर तरीके, इनके ऑपरेशंस जिस तरह के हैं, उसके आगे मुख्य विपक्षी पार्टी का जो पूरा का पूरा तंत्र है वो बौना साबित होता है। तो ये जो सबसे बड़ी समस्या Congress party की है, और चूंकि ये संपूर्ण विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है और सबसे बड़ी पार्टी यानी विपक्ष का पूरा इंजन ही अगर इस तरह से कमजोर होगा तो जाहिर है कि विपक्ष की जो पूरी की पूरी यूनाइटेड ताकत है, जो संयुक्त शक्ति है, वो भी कमजोर पड़ेगी। दोस्तों, कांग्रेस में अगर आप हाल के घटनाक्रमों को देखें तो एक अजीब तरह की विचारहीनता है और ऐसा लगता है कि सत्ता यानी पावर, जो, जो, जो पावर है उसके अलावा इस पार्टी के पास और कोई, इनके नेताओं के पास कोई और लक्ष्य नहीं है। थोड़ी देर के लिए आप देखें jyotiraditya सिंधिया का बीजेपी में जाना, क्यों हो गए? क्योंकि उनको पावर नहीं मिली। विचार के स्तर पर आप अगर देखें तो Bharatiya Janata Party के नेताओं और उनके विचार में फर्क कहां है? क्या वो नेहरू गांधी की जो पूरी की पूरी वैचारिकी है उससे कहीं कोई ताल्लुक है? कश्मीर की हिस्ट्री के बारे में, कश्मीर के बारे में, सांप्रदायिकता के बारे में, नेशनलिज्म के बारे में, विकास के बारे में, लोगों की सत्ता में हिस्सेदारी के बारे में, एफर्मेटिव एक्शन के बारे में, कौन सी ऐसी चीज है, संवैधानिक लोकतंत्र के बारे में, विदेश नीति के बारे में, कौन ऐसी चीज है जिस पर ज्योतिरादित्य सिंधिया, जतिन प्रसाद जो अभी तक कांग्रेस में हैं, बीच में भाजपा में जाने वाले थे, जो रुक गए, इन नेताओं का Bharatiya Janata Party के आम नेताओं से क्या अलग रुझान है, हमको आप बताइए। हमारा बस ये कहना है कि कांग्रेस की जो ट्रेडिशनल लीडरशिप है, जिस पर आ, तमाम बुजुर्ग नेता काबिज हैं, और उसमें RAHUL GANDHI बीच में नए एक नेता आए थे जिनके, जिनके बारे में कहा जाता था कि ये नई ताकत जुटाएंगे, नई रोशनी लाएंगे, युवा पीढ़ी को जोड़ेंगे, जिसमें वो नाकाम रहे, या यूं कहा जाए कि चुनाव हारने के बाद जो, जो एक आ, आ, बहुत बुरी शिकस्त मिली पार्टी को चुनाव में, इसके बाद वो स्वयं छोड़कर पार्टी का नेतृत्व चले गए और तब SONIA GANDHI को फिर वापस आना पड़ा। तो हमारा ये कहना है कि अगर Congress party में जितने इस तरह के नेता हैं जिनकी वैचारिकी सत्ता तक केवल केंद्रित है। और सत्ता जब उनको नहीं मिलती है, चाहे वो राजनीतिक सत्ता हो या वाकई सरकार बनाने वाली सत्ता हो, या तो कांग्रेस पार्टी का आला कमा आ, क्या प्रादेशिक नेतृत्व पूरी तरह उनको सौंप दिया जाए तब वो खुश रहेंगे, या तो उनको सरकार में आने पर मुख्यमंत्री का पद दे दिया जाए तब वो खुश रहेंगे। कांग्रेस पार्टी की मजबूती के लिए, एक्सपेंशन के लिए उनके पास कोई ब्लूप्रिंट नहीं है, उनके पास कोई सोच नहीं है। फिर आप Bharatiya Janata Party की चुनौती का कैसे सामना करेंगे? Bharatiya Janata Party जैसी एक ऐसी पार्टी जो लोकतंत्र, संवैधानिक लोकतंत्र को लेकर भारत की पूरी की पूरी जो आज़ादी की लड़ाई के इथॉस हैं, जो मूल्य हैं, जो वैचारिकी है, उससे जो बिल्कुल अलग आ, सोचती है, जिसका राष्ट्र का एक बिल्कुल अलग सपना है, एक अलग स्वप्न है, आप उससे सहमत हो असहमत हो एक अलग कहानी है, लेकिन वो इस देश को जनतंत्र इस, इसका हटाकर हिंदू राष्ट्र बनाना चाहती है वो पार्टी, और उस पार्टी से आपकी टक्कर है, उस पार्टी से आप जूझना चाहते हैं, लेकिन आपके पास कोई ठोस वैचारिकी नहीं रह गई है। आपकी प्रैक्टिस, आपकी शैली सब कुछ उन्हीं नेताओं की तरह है, तो फिर आप चुनौती कैसे दे सकते हैं? इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया ने जो किया है, संभवतः बहुत जल्दी कांग्रेस पार्टी में और भी नेताओं को आप करता हुआ पाएंगे। कई ऐसे नेता हैं कांग्रेस पार्टी के जो इंतजार कर रहे हैं अलग अलग जगहों पर, अलग अलग सूबों में। कई ऐसे स्टेट्स हैं जहां कांग्रेस बहुत मजबूत एक जमाने में हुआ करती थी, लेकिन आज वहां कांग्रेस का नाम लेवा नहीं रह गया है कोई। आप देख लीजिए साउथ इंडिया, आप दक्षिण भारत के कई स्टेट्स का देख लीजिए हाल, तेलंगाना का देख लीजिए, आंध्र का देख लीजिए, आप आ जाइए इस एरिया में बंगाल उड़ीसा का हाल देख लीजिए। एक जमाने में कितनी मजबूत पार्टी थी, लेकिन उड़ीसा में क्या नौबत आ गई है। तो हमारा ये कहना है कि कांग्रेस एक गहरे संकट में है। ज्योतिरादित्य सिंधिया का जो घटनाक्रम है, जो उनका Bharatiya Janata Party में शामिल होना है, वह तो एक केवल उसका एक एक लक्षण है। जो बीमारी है, जो परेशानी है, जो इसकी इसकी जो जड़ों में जो सबसे बड़ी समस्या है, वो कहीं ज़्यादा गहरी है। और इसको अगर एड्रेस पार्टी का नेतृत्व नहीं करता है तो कांग्रेस के लिए, उसके वजूद के लिए सबसे बड़ी चुनौतियां आज की तारीख में उभर रही हैं। और वो संभवतः विपक्ष की चूंकि सबसे बड़ी पार्टी है, इसलिए संपूर्ण देश के लिए, संवैधानिक लोकतंत्र के लिए भी वो समस्याएं, वो चुनौतियां मुंह बाए खड़ी रहेंगी। इन शब्दों के साथ आज की चर्चा का हम समापन करते हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।